स्वागत है स्टूडेंट्स, यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है एग्जांपल 8.2। ओके, क्वेश्चन कह रहा है the odometer of a car reads 2000 kilometre at the start of a trip and 2400 kilometre at the end of the trip. If the trip took 8 hour, calculate the average speed of the car in kilometre per hour and metre per second. Okay, तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है इसमें कह रहा है कि हमारे पास क्या है, हमारे पास एक कार है, ठीक है, इस तरह से हमारे पास एक कार है, उसकी जो odometer है जिसमें कि आप रीडिंग देखते हो, किलोमीटर्स की रीडिंग देखते हो, वो अभी आपको 2000 किलोमीटर बताई गई है, ठीक है। अब इसने ट्रिप स्टार्ट किया और ये कुछ आगे चला गया, तो हमने देखा जो रीडिंग हमारी 2000 थी वो रीडिंग अब यहाँ पे 2400 किलोमीटर्स हो चुकी है, ठीक है, एंड हो गई हमारी ट्रिप। तो इस दौरान आप समझ सकते हो दैट कि इसने 400 किलोमीटर की दूरी यहाँ पे कवर की है, ठीक है, बिकॉज शुरू में 2000 से स्टार्ट किया था हमने और ख़त्म हुआ है 2400 पे, तो ये जो आपका जो दूरी कवर हुई है ये 400 किलोमीटर की दूरी कवर हुई है। और इसमें जो टाइम लगा है, ये टाइम हमारा कितना लगा है, एट आवर, आठ घंटे लगे हैं। हमें यहाँ पर एवरेज स्पीड निकालनी है कार की किलोमीटर पर आवर में और मीटर पर सेकेंड में, ठीक है। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग। यहाँ पर जैसे अगर आप देखेंगे दैट की एवरेज स्पीड, आखिर इसका फॉर्मूला क्या है, ठीक है, एवरेज स्पीड जो यहाँ पे कह रहा है इसका फॉर्मूला क्या है। ओके, तो देखिए एवरेज स्पीड जो होता है वो होता है total distance upon total time, ये फॉर्मूला है आपका, ठीक है। अब आपको देखना है दैट कि आप यहाँ पर टोटल डिस्टेंस कितना कवर हुआ है। तो देखो जो मोशन यहाँ से यहाँ तक हुआ है तो ये स्टार्ट हुआ था 2000 किलोमीटर्स पे और ख़त्म हुआ है 2400 किलोमीटर्स पे। दैट मीन्स कि ये जो डिस्टेंस यहाँ कवर हुआ है ये तो 400 किलोमीटर्स का डिस्टेंस कवर हुआ है। तो 400 अपॉन टाइम, टोटल टाइम ये किलोमीटर में है और टोटल टाइम कितना है एट आवर, तो यहाँ पर एट आवर हो गया। अब इसको डिवाइड करेंगे तो 400 है और 8 है, तो एट इंटू फाइव कितना होता है 40, और ये एक ज़ीरो यहाँ पे रहेगा, तो 50 किलोमीटर पर आवर आपकी क्या आ गई, 50 किलोमीटर पर आवर आपकी क्या आ गई, एवरेज स्पीड। अब देखो, अब इसको मीटर पर सेकेंड में भी कन्वर्ट करना है, तो याद रखना जब भी आप किलोमीटर से मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करते हो तो आप यहाँ पर मल्टीप्लाई करते हो फाइव बाई एटीन से, ठीक है।
और अगर आप मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करते हो तब आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हो एटीन बाई फाइव से। तो हमें फर्स्ट पार्ट करना है, तो हमारा जो आंसर आया है इसे हम 50 को इसे हम फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, अब देखो यहाँ पे कैंसिल करेंगे 2 से, तो टू नाइन जा एटीन, टू इंटू ट्वेंटी फाइव, तो ये कितना आ गया twenty five into five that is one twenty five upon nine metre per second. अब हम इसे डेसिमल में चेंज करेंगे तो one twenty five upon nine, so nine one जा नाइन, थर्टी फाइव बचा यहाँ पे। अब ये 3 टाइम्स में जाएगा, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ एट आएगा, फिर डेसिमल लगा करके ज़ीरो रखेंगे, फिर ये हो जाएगा nine into nine eighty one होता है, बट नाइन इंटू एट करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा सेवेंटी टू, फिर से आ गया एटी, फिर से ये 8 टाइम्स जाएगा, so it is basically 13.88 metre per second, जिसको अप्रॉक्सीमेटली हम लोग 13.9 मीटर पर सेकेंड यहाँ पे लिख सकते हैं। ठीक है, तो हमारा आंसर हो जाएगा 13.9 मीटर पर सेकेंड और 50 किलोमीटर पर आवर, दोनों यूनिट्स में हमने यहाँ पे निकाल दिया। I hope that this clear your doubt. Thank you.